So hello everyone welcome back to my channel simply real vlog कैसे हैं आप सब लोग? होप सब लोग अच्छे होंगे। और आज का कोई व्लॉग नहीं है, आज को, आज की वीडियो रेसिपी वाली होने वाली है। आपको टाइटल देख के पता चल गया होगा। तो मैंने बनाया था मटर पनीर तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर किया जाए। तो मैं इतना अच्छा तो नहीं जानती बनाना, इतना अच्छा नहीं बना पाती हूँ बट मुझे जैसे आता है मैंने सोचा आपसे शेयर किया जाए। और आपको लगता है कि उसमें कुछ और चेंजेस करनी चाहिए उस रेसिपी को और अच्छे से मैं बना सकती हूँ तो आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताना तो मैं ज़रूर ट्राई करूँगी। लेकिन मैं अपना दिखा रही हूँ अपना तरीका आपसे कि मैं कैसे मटर पनीर बनाती हूँ और जैसे बनाती हूँ मेरे घर में सभी पसंद करते हैं, टेस्टी लगता है। अगर आपको पसंद आती है मेरी ये स्टाइल रेसिपी बनाने की तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करना, आपके फैमिली मेंबर को भी हंड्रेड परसेंट पसंद आने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, ज़्यादा बातें नहीं करते हैं। और जो लोग मेरे इस वीडियो पे नए आ रहे हैं, इस रेसिपी वीडियो पे, प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कर दीजिए। ये चैनल मेरा नया है और मैं व्लॉग वीडियोस डालती हूँ और मैं रेसिपी वीडियोस भी डालती हूँ, मैं ऑल टाइप के वीडियोस डालती हूँ, मार्केट रिलेटेड सब कुछ। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, प्रेस कर लीजिएगा नोटिफिकेशन बेल को, जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो चलिए शेयर करते हैं रेसिपी, अदरवाइज ये वीडियो लंबा हो जाएगा। और रेसिपी मैंने आ, मेरे पास ट्राइपॉड की प्रॉब्लम है तो मैंने कैमरा हाथ से लेके शूट किया, तो थोड़ा बहुत आ, जो भी उसमें कमी घटी हो वीडियो को प्रॉपर परफेक्ट नहीं बनाने की, उसके लिए मैं सॉरी बोलती हूँ, उसको इग्नोर भी आप करिएगा। लेकिन मैं पूरी कोशिश की हूँ कि आपको अच्छे से रेसिपी दिखाऊं और अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं वीडियो। प्लीज पसंद आया तो like share and subscribe, press the bell icon और कमेंट करके जरूर बताइएगा।
सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे मटर पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए रख दी है कढ़ाई में सरसों का तेल। आप बटर में भी फ्राई कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है कुछ सूखे मसाले और यहाँ पे काजू है, मस्क मेलन सीड्स है। आप काजू और एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं, एक मुट्ठी भर। मेरे पास काजू नहीं था, मेरे पास यही सब था, तो मैं यही, आप मलाई भी ऐड कर सकते हैं इसके जगह। यहाँ पे कुछ चॉप किया है लहसुन, प्याज, हरी मिर्च और अदरक, और यहाँ पे दो बड़े टमाटर मैंने लिए हैं और इन सबको सौटे करना है। सबसे पहले कढ़ाई में जाएगा ये सूखे मसाले, जो इन्हें थोड़ा सा चटकने देंगे। देन इसमें जाएगा ये मस्क मेलन सीड, काजू और हो तो आप ऐड कर लीजिए। तो देन इसे चला लेंगे अच्छे से। इसके बाद ये जो सूखे मैंने काटे हैं प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, ये सब ऐड कर दूँगी। तीखा कम तीखा ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और यहाँ पे दो तीन हरी मिर्च बस लिया है मैंने। और उसके बाद से जब प्याज थोड़ा सा सौटे हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, देन उसमें मैं टमाटर ऐड कर दी हूँ। टमाटर को ढक के पकाऊंगी ताकि ये भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, पक जाए, इनका फ्लेवर एक दूसरे में मिल जाए। आप ये देख सकते हैं ढक के पकाया था मैंने दो से तीन मिनट। देन इसको सॉफ्ट हो होने तक पकाया और ये सॉफ्ट हो गया। Then gas का फ्लेम बंद कर दिया। ये था फ़र्स्ट स्टेप जो मैंने कर लिया। अब इसे रखेंगे ठंडा होने के लिए। इधर मैंने काटा है पनीर जो कि 300 ग्राम था और हाफ़ के जी मटर था। और बस पनीर मटर की सब्ज़ी जल्दी ही बन के तैयार होने वाली है। और यहाँ पे जो मसाले मैंने सौटे किए तो ठंडा हो गया, इसे मिक्सी में पेस्ट बनाऊँगी। एक कढ़ाई और ले लिया, उसमें डाला है सरसों का तेल। आप चाहे तो कोई भी तेल यूज़ कर लीजिए। तेल में डाला है मैंने तेज़पत्ता, दो तीन सूखी मिर्च, जीरा, हींग और पेस्ट जो मैंने बनाया था प्याज लहसुन का, उन सबको भी इसमें ऐड करके अच्छे से अच्छे से अच्छे से चला लेंगे और अच्छे से इसे ऑयल रिलीज़ होने तक पकाएँगे। सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी हल्दी और लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और नमक और मसाले, गरम मसाले मैं लास्ट में बाद में डालूँगी। पहले इसमें ऑयल रिलीज़ हो जाए then मैं नमक ऐड करूँगी। तो यहाँ पे देखिए ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो गया, मसाले ने ऑयल छोड़ दिया। मसाले को जितनी देर तक अच्छे से भुनेंगे उतनी ही पनीर की सब्ज़ी टेस्टी बनेगी। इसे और मैं भूनूँगी। Then इसमें डालूँगी अब नमक अपने अकॉर्डिंग, टेस्ट के अकॉर्डिंग। और उसमें जाएगा एवरेस्ट का मीट मसाला। आप कोई भी गरम मसाला यूज़ कर सकते हैं। मुझे सब्जियों में एवरेस्ट का ही मीट मसाला का फ्लेवर अच्छा लगता है। दो से तीन चम्मच धनिया पाउडर भी डाल दिया मैंने। और थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर रही हूँ ताकि मसालों को एक साथ मिक्स कर लूँ। और इससे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें डालूँगी मटर। मटर भी मसालों के साथ अच्छे से पका लूँगी। मैं मटर कभी बॉयल करके नहीं डालती हूँ, मैं मसालों के साथ ही भूनती हूँ ताकि इसका भी फ्लेवर अच्छे से मिल जाए मसालों में। और बस थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे ढक के पकाएँगे ताकि मटर सॉफ्ट हो जाए। और इसे भी ऑयल रिलीज़ होने तक ही पकाएँगे ताकि मसाले अच्छे से भून जाए एक साथ। और यहाँ पे आपको चेक कराती हूँ, देखिए फिर से एक बार ऑयल रिलीज़ हो चुका है, बहुत अच्छे से मसाले मेरे पक गए हैं, मटर भी सॉफ्ट हो चुका है। बस इससे मैंने बहुत अच्छे से भुना है, आप जितना भुनेंगे उतना ही अच्छा होगा। Then यहाँ पे मसाले भुनने के बाद मैं इसमें ऐड की हूँ पानी, जितना मुझे ग्रेवी पतला गाढ़ा चाहिए आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। पानी मैं इसलिए थोड़ा ज़्यादा ही डालती हूँ क्योंकि ठंड का मौसम है, पनीर ठंडा होते होते पनीर की ग्रेवी जो है गाढ़ी होती जाती है, तो इसलिए अभी आपको पतला दिख रहा है। अभी इसे पकना है आठ से दस मिनट और उसके बाद ठंडा होगा तो ये गाढ़ी हो जाएगी। अभी मैंने यहाँ पे पनीर भी ऐड कर दिया और इसे ढक के मैं बॉयल आने तक पकाऊंगी। आठ से दस मिनट बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि पनीर मेरा लगभग पक चुका है। तो चलिए इसे ढक देते हैं। यहाँ पे देखिए गाइस, आठ से दस मिनट बाद मैंने पनीर को अच्छे से पकाया है हाई टू मीडियम फ्लेम पे। एंड इसमें ऐड कर रही हूँ अब कसूरी मेथी, ये लास्ट स्टेप है। और यहाँ पे हरी धनिया मैंने चॉप करके रखा था वो भी ऐड कर दिया। इसे मिक्स कर देंगे और ढक देंगे ताकि इनका फ्लेवर्स पनीर की सब्ज़ी में ऐड हो जाए। आप कसूरी मेथी स्किप भी कर सकते हैं, बट हमारे घर में खाते हैं तो मैं ऐड कर रही हूँ। इसे ढक दूँगी और इसका फ्लेम जो है बंद कर दूँगी। ये रही हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी रेडी। तो चलिए, होप आपको अच्छा लगा हो। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तो लीजिए आप भी खाइए, मुझे ज़रूर कमेंट बताइएगा कैसा लगा मुझे वीडियो।